हेलो फ्रेंड्स, आज में आप लोगो A.R.Y के ड्रामा जलन की बिहाइंड असीन की कुछ इंट्रस्टिंग वीडियो और उनकी कुछ मज़े मज़े की पिक्टर्स दिखाऊंगी मिनाल खान हमेशा हमें बहुत ही क्यूट और पॉजिटिव रोल्स में नज़र आई है लेकिन ये उनकी लाइफ का पहला ड्रामा है जिसमें वो नेगिटिव रोल प्ले कर रही है इस ड्राम में मिनाल हान के साथ साथ इमाद इर्फानी और अरिबा हबीब भीबी नज़र आइएंगी और इस रोल के बाद उनको और बी ज़्यादा शोहरत मिली मिनाल खान सेट पे सबसे चोटी है तो वो अक्सर ही चोटी-मोटी शरारतें करती रहती है और हर मरतबह सीन डान होने से पहले वो अपना up खुद जरूर चेक करती है फाहर्म चीफ और मिनाल खान की इस ड्रामे से पहले ही बहुत अच्छी और गहरी दोस्ती थी तो इन लोगोंने behind the scene बहुत ज़्यदा fun किया और दोनों को dance का बहुत ज़्यदा शोक है तो इन्होंने इस drama के दुरान बहुत ज़्यदा dance किया बहुत ज़्यदा मस्ती की, बहुत ज़्यदा fun किया और एक दूसरे के साथ इन्होंने बहुत ज़्यादा फोटो शूट भी करवाए मिनाल खान शूटिंग के दुरान अक्सर ही अपनी वीडियो बना के अपने फैंस के लिए इंस्टरग्राम पे अपलोड करती रहती थी इनकी कास्ट बताती है कि इस ड्रामे की शूटिंग के दुरान उनलों को बहुत ज़्यादा मज़ा आया उनलों मने बहुत ज़्यादा फन किया और उसकी एक बड़ी वज़ा इस ड्रामे के डिरेक्टर है यह मैं आपको उनकी पिक्चर दिखा रही हूं वो रेल लाइफ में बहुत ही ज़्यादा हस्मों के इंसान है वो बहुत ज़्यादा फ्रेंडली है जो भी इनके साथ काम करता है वो हमेशा यही कहता है कि उनको इनके साथ काम करके बहुत मज़ा आता है क्योंकि वो सबको बहुत nicely treat करते हैं और as a friend उनके साथ रहकर drama की shooting करवाते हैं इस drama की shooting के दुरान ये लोग बीच पर भी गए और यहां पर भी हमें मिनाल और फाहद एक साथ नजर आए क्योंकि इस drama में दिखाया गया है कि फाहद मिनाल के साथ बें तेहा मुहबबत करते हैं तो उनने बिहाइंड असीन अपने बहुत से photo shoots भी करवाए अरीबा हभीब ने इस drama में मिनाल की sister का role play किया है ये इन दोनों का पहला drama है जो ये साथ कर रही है वैसे तो आप लोगों को ड्रामे में देखने को मिलेगा कि इन दोनों की आपस में जादा नहीं बनती इन लोगों के जगड़े ही आप लोगों को देखने को मिलेंगे लेकिन behind the scene ये बहुत अच्छे दोस्त बन गए है ये लोग अक्सर ही एक दुसरे के साथ पिक्चर सकिंच वाती हैं वीडियो बनाती रहती हैं अरीवा अक्सर ही अपने डायलोग भूल जाती हैं यहां पर इनके डायलोग इनको यही बता रहे हैं कि तीन दफा तो मैं डायलोग रिपीट कर चुका हूँ तो आई होप आप लोगो मेरी वीडियो अच्छी लगी होगी तो मजीद इसी तरह की इंट्रस्टिंग वीडियो के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताके नहीं आने वाली वीडियो आपको टाइम पे मल सकें सो थैंक्स पर वाचिंग